शेहनशा अकबर को गुस्सा जल्दी आता था और अगर कोई उन्हें गुस्सा दिलाता तो कभी कबार छोटी सी गल्टी पर बड़ी सजा दे देते थे बीरबल ये जानते थे और सिर्फ वो ही शेहनशा की गुस्से को शांद कर सकते थे एक दिन पाही जी जहांपना अदब हमारे खुआबगाह की दीवारों का ये रंग किसने चुना है क्या हुआ तुम्हें तुम जवाब क्यों नहीं देते अलफाग नहीं मिल रहे जहांपना ये रंग आप ही नहीं चुना था तुम्हारी ये चुर्रत हम ऐसा रंग चुन ही नहीं सकते और तुम हमसे इस तरह बात कैसे कर सकते हो अब जाओ और उसे लेकर आओ जिसने इस कमरे को रंगा है जी जी जहांपना माहफ किजी गमजी मैं अभी जाके उसे ले आता हूँ आदा जहांपना ओ तु आ गए तुम जहांपना कोई गलती हुई है क्या गलती? नहीं बिलकुल नहीं नाम क्या है तुम्हारा? याकूब जहांपना याकूब तो तुम्हें अपना नाम पता है तुम मेरी जबान समझते हो तो तुम सीधी सीधी बाते में ही समझ सकते हो हुजूर अगर मुझसे कोई गलती हुई है तो मैं उसे फॉरण सुधार देता हूँ क्या फॉरण? तुम हमारे खॉअबगाह की दीवारों का रंग फॉरण कैसे बदल सकते हो? बताओ हमें, हम जानना चाहते हैं हुजूर अगर आपको अब ये रंग पसंद नहीं तो मैं सारी रात काम करके ये रंग बदल दूँगा हमें ये रंग बिलकुल पसंद नहीं है ये बेहत घटिया रंग है हमें इस तरह इतना घुसा कभी नहीं आता अगर ठीक से तुम हमारा कहना मानते मुझे माफ किजीगा हुजूर माफी मागने से कुछ नहीं होगा अपने सारे रंग हमें दिखाओ और हम बताएंगे कि कौन सा रंग चाहिए और इस बार कोई गलती नहीं होनी चाहिए वरना तुम्हें वो सारे रंग पीने होंगे हमें ये रंग चाहिए तुम्हें याद रहेगा अब कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए जी हुजूर समझ गया हुजूर, मैं अभी काम शुरू करके कल तक खत्म कर दूँगा अरे ये क्या सिपाई सिपाई जी जहाँ पना जाओ उस रंग रेस को लेकर आओ जाओ यूँ ख़डे मत रहो आदाब जहाँ पना, आदाब जाओ, अपने सारे रंग लेकर तुरंट आओ माफ कीजेगा हुजूर, मुझे माफ कीजेगा हुजूर क्या बात है, तुम क्यों परिशान हो सुनो, जहाँ पना अभी काफे घुस्टे में हैं और अगर उन्होंने पहले कहा है तो वो तुमें अपने रंग पीने को ज़रूर कहेंगे रंग पीने को? हाँ, रंग पीने को लेकिन घबराओ नहीं जो मैं कहता हूँ, वैसा ही करो, सब ठीक हो जाएगा जहाँ पना मैं अपने सारे रंग साथ लाया हूँ क्या मैंने तुम्हें ये रंग लगाने को नहीं कहा था? जी, जहाँ पना जी हुजूर, तो फिर तुमने ये रंग क्यों नहीं लगाया? कोई बात नहीं, मैं जानता हूँ कि तुम्हें ये कैसे याद रहेगा एक बार ये रंग पियोगे, तो फिर कभी नहीं भूलोगे रंग पियोँगा जहाँ पना? हाँ, पियोगे चलो उठाओ इस मटके को, और पियो और तब तक मत रुकना, जब तक कि हम न कहें रुको, ये रंग पिला कर हम तुम्हें मारना नहीं चाहते उम्मीद है तुमने सबक सीथ लिया होगा हम चाहते हैं कि यही रंग लेकर तुम इन दिवारों को अच्छी तरह से रंग दो जी जहापना, शुक्रिया जहापना अब कोई गलती नहीं होगी जहापना शुक्रिया जहापना, शुक्रिया इतना रंग पीने के बाद अब ये शायद दो तीन दिनों तक बीमार रहेगा भला ये कैसे हो सकता है इतना सारा रंग पीने के बाद ये काम पर कैसे आया इसे तो बीमार होना चाहिए था सुनो, तुम आज अपना काम खत्म करने वाले थे लेकिन तुमने तो अब तक पुराना रंग भी नहीं उतारा जाओ और अपने रंग लेकर आओ अभी मुझे राजा बीरबल कहां मिलेंगे शाहि बाग में जाके ढूंडो शाम के वक्त वो वही रहते हैं आदाब हुजूर, मुझे आपकी मदद चाहिए शेहन शाकबर मेरा इंतिजार कर रहे हैं उन्होंने मुझे फिर रंग लाने का कहा है अब मैं क्या करूंगा हुजूर घबराओ मत, ऐसा करो जहाँ पिना, मैं अपने रंग ले आया ठीक है, अब हम तुम्हें दुगनी सजा देंगे आज तुम दो रंग पियोगे ये और ये रुको, ये काफी है, रंग का ये मटका मुझे दो क्या, ये ये तो शर्बत है तुम्हारी ये मजाल हमें बेवकूफ बनाना चाहा, बोलो, ये तरकीब किसने बताई मैंने कहा हुजूर हमें समझ जाना चाहिए था बीडबल, ये तुम ही हो सकते हो, तब ही इसने रंग लाने में इतनी देर लगा दी कल भी और आज भी पर ये बताओ, तुम्हें कैसे पता चला कि आज मैं इसे कौन सा रंग पीने को कहूँगा हुजूर, मुझे नहीं पता था कि आप इसे कौन सा रंग पीने को कहेंगे इसलिए मैंने इसे रसोई घर से हर मटके में अलग-अलग रंगों के शर्बत भनने को कहा बहुत खूब बीरबल तुमने मेरा घुसा शांद कर इस आदमी की जान बचाई है शाबाश बीरबल और घुसे में आकर एक और गल्ती करने से मुझे रोकने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और तुम इस बार तुम कोई भी गलती मत करना वरना बीरबल भी तुम्हें नहीं बचा सकेंगे और फिर इस दौरान तुम्हारी परेशानी की एवज में आज की रात दावत में तुम भी शामिल होना शुक्रिया जहापना शुक्रिया